हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे विषय पर चर्चा करने के लिए जो कि वर्तमान में भारत में हर कहीं गूंज रहा है, और वो ये है कि जहां एक तरफ तवांग के इशू को हम सब लोग जान रहे हैं, वहीं उसी बीच इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक गुड न्यूज आती है, और वो ये है कि हमें अपना 36वां rafale मिल चुका है और rafale के मिलने के बाद उन्हें तैनाती भी की जा चुकी है। भारत के अंदर 36 rafale के आने से क्या कुछ बदल जाएगा, साथ में हम ये भी आज के सेशन में जानेंगे कि किस प्रकार से 22 साल बाद भारत ने कोई लड़ाकू विमान अपना पूरी तरह से परचेज कर लिया है, जो कि अब आकर के हमारी इंडियन एयरफोर्स में प्रॉपर तरीके से देश की सेवा में सज्ज हो जाएगा। इसी के साथ ही आपको आज के सेशन में यह भी पता चलेगा कि किस प्रकार से भविष्य में भारत को बाजार के रूप में फ्रांस और अनेक जो देश हैं जो कि बढ़िया लड़ाकू विमान देने की पेशकश कर रहे हैं, वो कौन से प्रोग्राम के तहत भारत पहुंच सकते हैं। बहुत सी बातें हैं आज के सेशन में, और इसके साथ-साथ आपको ये भी बताएंगे कि किस प्रकार से rafale चीन के किसी और विमान के कंपटीशन में खड़ा है, दुनिया का कौन सा विमान इससे ज़्यादा उन्नत है, या फिर हमारे दुश्मनों के पास ऐसा कौन सा विमान है जिसे हम इसके माध्यम से कॉम्पीट करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। सेशन की शुरुआत में आपको कुछ न्यूज़ की हेडिंग्स दिखा देते हैं, जिसमें इंडियन एयरफोर्स के द्वारा साझा किया गया यह बात कि 36 rafale जेट लैंड हो चुके हैं india में। Last 36 Rafale, six Rafale aircraft lands in India, pack is complete. Indian air force के द्वारा एक ट्वीट करके यह जानकारी सभी को दी गई कि हमारा पैक जो है अब वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। यह है rafale का बेड़ा जो आप यहां पर देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से। यहां पर इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जैसे ही यह बात लिखी गई, feet dry, the pack is complete, the last of 36 Indian Air Force Rafale landed in India after quick en route SIP from a UAE Air Force tanker. तो आप यहां पर देख सकते हैं किस प्रकार से हम लोग यहां पर आकर पहुंचे हैं। यूएई एयरफोर्स टैंकर, असल में यूएई के अंदर यहां पर इसकी रिफ्यूलिंग हुई थी, यानी इसमें फ्यूल ऐड किया गया था, क्योंकि एक बार में जब फ्रांस से उड़ करके ये india पहुंचा था तो यूएई के अंदर अल दफरा जो पोर्ट है वो असल में फ्रांस ने लिया हुआ है, तो वहीं के आसपास उड़ रहे अपने एक प्लेन पर इसे रोककर रिफ्यूल किया गया और इस प्रकार से यह विमान भारत में पूरी तरह से पहुंच चुका है। खासियतों में इसकी बहुत सी खासियत अब तक हम कई सेशंस में आपके साथ चर्चा कर चुके हैं, लेकिन फिर भी इसके बारे में जिक्र जितना किया जाए उतना कम है। फ्रांसीसी एम्बेसडर ने india के अंदर एमानुअल जो नैनिन है, उन्होंने कहा कि is proud to see 36 Rafales with full equipment after all the Rafales landed on Indian soil.
The pack is complete के कमेंट के ऊपर इन्होंने पूरी तरह से, जब इंडियन एयरफोर्स का ट्वीट था उस ट्वीट के ऊपर इन्होंने मेंशन करते हुए लिखा था कि proud to see all 36 Rafales on Indian soil and fully equipped with India specific enhancements. ये इमानुअल लेनाइन हैं जो कि india के अंदर फ्रांसीसी राजदूत हैं, इन्होंने भी इस बात को पूरी तरह से मेंशन किया। तो आप देख सकते हैं मैरिगनैक से उड़कर के यह विमान अल दफरा के नजदीक से होते हुए अंबाला कैंट तक पहुंचा है। rafale का निर्माण मिराज बनाने वाली एक फ्रेंच कंपनी जिसका नाम है देसो एविएशन, उसके द्वारा किया गया है। फिलहाल इसको सबसे ज्यादा दुनिया के आधुनिक फाइटर प्लेन्स में से शामिल किया जाता है। भारतीय सेना के लिए यह रणनीतिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। अंबाला एयरफोर्स स्टेशन पर इसे तैनात किया गया है, जो दूरी के हिसाब से पाकिस्तान और चीन के बिल्कुल करीब पहुंचता है। यह है दैसो एविएशन जिसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। फिलहाल जो जानकारी है वो ये है कि भारत में rafale दो जगह तैनात रहेगा, उनमें से एक अंबाला में जो कि हरियाणा के हरियाणा में है और दूसरा हाशीमारा जो कि वेस्ट बंगाल के अंदर है। आप मैप में देख सकते हैं सिलीगुड़ी कॉरिडोर में हाशीमारा आपको यहां दिखाई दे जाएगा और यहां पर अंबाला आपको दिखाई पड़ जाएगा। इन दोनों ही जगह राफेल्स को रखा जाएगा ताकि यहां से इन्हें जैसी जरूरत पड़े उस तरह से इन्हें लॉन्च किया जा सके। उदाहरण के लिए 15 और 16 तारीख यानी आज और कल के दिन में जो इंडियन एयरफोर्स के द्वारा इस क्षेत्र के अंदर जो युद्ध अभ्यास किया जा रहा है, इंडियन एयरफोर्स के द्वारा जो युद्ध की प्रयास किया जा रहा है, उस प्रयास में ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा प्रैक्टिस के दौरान बॉर्डर एरियाज में आज भी उड़ाया जाएगा और कल भी उड़ाया गया था। यानी कि हम ईस्टर्न कमांड एरिया के अंदर इसको प्रॉपर तरीके से रन कर रहे हैं। 59,000 करोड़ के अंदर यह डील की गई थी, france के साथ की गई थी, सरकार की सरकार से डील थी। यह जानकारी काफी दिनों से उड़ निकलती हुई आ रही थी। भारत के द्वारा आखिरी बार 98 में सुखोई विमान खरीदे गए थे, यानी कि 22 साल बाद भारत में कोई और चीज शामिल हुई। यानी 2020 में जब फाइटर जेट्स आने शुरू हुए थे तब यह कहा गया था कि 22 साल बाद भारत ने कोई नया इक्विपमेंट परचेज किया है रक्षा के क्षेत्र के अंदर। आप देख सकते हैं 1998 के बाद में किस प्रकार से भारत केवल प्रयास ही करता रहा नए विमानों को खरीदने का। फाइनली 2016 के अंदर सितंबर में भारत और फ्रांस की दसॉल्ट एविएशन के बीच में rafale डील हुई और आज 2022 में हैं आप, जहां पर आप पूरी तरह से सारे के सारे rafale प्राप्त कर चुके हैं। कहीं 59,000 करोड़ दिया हुआ है, कहीं 58,000 करोड़ दिया हुआ है। जैसे 2016 की खबरों में 58,000 करोड़ है कि भारत 22 साल बाद कोई नया विमान खरीद पाया है। ठीक है, ये उस समय के न्यूज की कटिंग्स हैं जब पहली बार भारत में rafale पहुंचा था, 2020 में पहुंचना शुरू हुआ था। इन न्यूज की कटिंग्स के माध्यम से आप इस बात को फील कर सकते हैं। ठीक है साहब, तो अब आपके सामने ये तो हो गया अपडेट। इसके साथ साथ हमने आपको ये भी बताया था जब बीच के अंदर जब हमको इनसे कुछ चीजें चल रही थी, ऑफसेट के अंदर डिले हो रहा था, हम लोग इनसे जो चीजें मांगते थे वो देने में देरी हो रही थी, तो उस स्थिति में हमने इनके ऊपर जुर्माना भी लगाया था। वो सेशन भी ऑलरेडी हमने इसी चैनल के ऊपर आप लोगों को किया हुआ है।
अब सवाल बनता है कि क्या इसके अंदर एडवांसमेंट किया गया है। देखिए, जो दैसो एविएशन है वो इन जनरल जो फाइटर जेट्स बनाता है वो अपने हिसाब से प्लान करता है, लेकिन india को ध्यान में रखते हुए, भारत की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए इसमें कुछ एनहांसमेंट्स किए गए हैं इंडियन एयरफोर्स के कहने पर। इसमें बहुत सी चीजें ऐसी ऐड की गई हैं, जैसे कि इसके अंदर एडिशनल कस्टम सेंसर मोड डाला गया है जो india के कहने पर, एडवांस कम्युनिकेशन सिस्टम डाला गया है, यानी india ने जो रिक्वेस्ट किया था वो सब चीजें भी इसमें एड ऑन की गई हैं भारत के कहने पर। ठीक है, तो एक प्रकार से आप ये समझ सकते हैं कि भारत को जो rafale मिला है वो पूरी तरह से हेलमेट माउंटेड साइट के साथ, रडार वार्निंग रिसीवर के साथ, फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर जो कि 10 जीबी का यानी 10 आवर के स्टोरेज के साथ, infrared search and track system के साथ, towed decoy and lure incoming missile को दूर भगाने के लिए जो चीजें चाहिए, ऐसी बहुत सी चीजें हमारे द्वारा इसमें मांगी गई थी जो कि वर्तमान के जो और राफेल्स हैं उनमें नहीं है। हमने एडिशनली इसके अंदर उन चीजों को ऐड किया है। तो india का जो स्पेसिफिक एनहांसमेंट है जो इसको मोर पावरफुल रेडियो अल्टीमीटर के साथ मिला है, रेडियो वार्निंग रिसीवर के साथ, लो बैंड जैमर के साथ, फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर के साथ मिला है। जब हम चर्चा करते हैं कि हमने ऐसा इसमें क्या बना दिया जो चीन के पास नहीं है, क्योंकि असल में अब हम पाकिस्तान के साथ अपनी फाइट की चर्चा नहीं करते, हमको ये लगता है कि ठीक है इसके साथ तो क्या ही चर्चा करना जो अपना मुश्किल से काम चला रहा है, हम चीन के साथ कंपेयर की चर्चा करते हैं। तो चीन के पास जो सबसे उन्नत किस्म का विमान है उसका नाम है जे ट्वेंटी। उसके पास जे सीरीज है, J ten, J eleven, J sixteen, J fifteen, ऐसे जे ट्वेंटी। तो उनका जो सबसे लेटेस्ट विमान है उसे जे ट्वेंटी के नाम से जाना जाता है, जो कि फिफ्थ जनरेशन लड़ाकू विमान है। हमारा जो rafale है उसका फोर पॉइंट फिफ्थ जनरेशन माना जाता है, यानी साढ़े चारवीं जनरेशन का विमान माना जाता है। ये सुविधाओं के साथ और जिस एज ग्रुप में डेवलप हुए हैं उसके साथ इन फाइटर जेट्स को कंपेयर किया जाता है। अब आप कहेंगे तो सर इसका मतलब उनका फिफ्थ जनरेशन है तो ज्यादा अपडेटेड होगा। देखिए, टेक्निकली जो बातें वो बोल रहे हैं वो सारी बातें इस आधार पर हैं कि उन्होंने उसका कोई भी युद्ध में प्रयोग नहीं किया है। rafale वर्ल्ड के अंदर कई जगह युद्ध में प्रैक्टिकली अपनी काबिलियत दर्शा चुका है। जैसे rafale को अफगानिस्तान के अंदर उपयोग में लिया जा चुका है, यानी जब अमेरिका के द्वारा नाटो फोर्सेस के साथ मिलकर के तालिबान के खात्मे के लिए युद्ध लड़ा गया था उस दौरान rafale का उपयोग हुआ था। इसी प्रकार से अफ्रीका के लीबिया और माली में भी फ्रांस के द्वारा rafale का उपयोग किया गया, यानी दुनिया के अंदर युद्ध के अंदर उपयोग में होकर के rafale ने अपनी महत्ता स्थापित की है। लेकिन चीनी जो जहाज है या चीनी जो विमान है उसको अभी तक किसी और ने टेस्ट नहीं किया है और वर्ल्ड के किसी भी कॉर्नर में उसका उपयोग नहीं हुआ है। चीन के द्वारा जो बातें बोली जाती हैं इसमें कितनी सच्चाई है इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं। जब इनके द्वारा नैन्सी पेलोसी जब उतर रही थी ताइवान में तो उनको धमकियां दी गई थी कि आप आएंगे तो हम आपको हवा में ही उड़ा देंगे।
ताइवान को धमकी दी गई थी कि अगर अमेरिका आपके साथ में संबंध रखेगा तो हम जाने आपके साथ क्या कर देंगे। वो केवल थूक के पकौड़े निकले, केवल धमकियाँ मात्र निकली। कहने का अर्थ यह है कि इनकी बातें जितनी बढ़ा चढ़ा के ये बताते हैं, ये अपने हिसाब से जो बातें बताते हैं उनकी कोई भी पुष्टि नहीं कर सकता। लेकिन rafale वर्ल्ड में पूरी तरह से ऑथेंटिकेट होकर के हम तक पहुँचा है, दुनिया में यूज होते हुए हम तक पहुँचा है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि अनडाउटेबली rafale पर विश्वास बहुत अधिक है। दूसरी तरफ दुनिया में हाल ही में एक नया विमान और आ चुका है जिसका नाम है बी ट्वेंटी वन रेडर। ये अमेरिका के द्वारा विकसित किया गया सिक्स्थ जनरेशन है, यानी कि ये दुनिया का अब तक का सबसे ज्यादा डेवलप्ड फाइटर जेट कहा जा रहा है। इस जनरेशन को सिक्स्थ जनरेशन का माना गया है और इसकी जो स्पीड है उसका जो अंतर है वो rafale से काफी अधिक है। हालाँकि अमेरिका अपना कॉम्पिटिटर नहीं है और ना ही वो बी ट्वेंटी वन रेडर किसी को देने जा रहा है कि जिससे हमारा कॉम्पिटिशन हो। खैर, फिलहाल जो india है वो भविष्य में और भी हंड्रेड से अधिक फाइटर जेट खरीदने का प्लान बना रहा है। ऐसी स्थिति में अमेरिका की कंपनियाँ, फ्रांसीसी कंपनियाँ, रशियन कंपनियाँ भारत के साथ में व्यापार की भागीदारियों को तलाश रही हैं। उसके बारे में भी हम आपको आज के सेशन में बताएँगे। ठीक है, तो कहने का अर्थ यह है कि इसमें बहुत सारी खासियत है और उन्हीं खासियत में जो सबसे बड़ी खासियतों में है वो है कि ये एक सेकंड में 300 मीटर की ऊंचाई तक पहुँच जाता है और एक मिनट के अंदर 18,000 मीटर की ऊंचाई तक ये पहुँच जाता है। जो इनकी तत्परता होती है, तत्परता से अर्थ क्या हुआ, जितना जल्दी इन्हें सिग्नल मिला कि इन्हें कहीं जाकर के अटैक करना है, उतना जल्दी ये उसका एक्शन लेकर के और उस पर रिएक्शन दे दें, यही इनकी सबसे बड़ी काबिलियत मानी जाती है। आप ऐसे समझिए कि जब भी कोई विदेशी या कोई भी हमारी तरफ इन्वेडर एंट्री करेगा तो उसकी रडार के थ्रू सिग्नल्स प्राप्त होने शुरू होंगे। रडार से सिग्नल प्राप्त होते ही फाइटर जेट के अंदर पायलट का सवार होकर और उसे लेकर निकल जाना, यही किसी भी एयरफोर्स की सबसे ताकतवर चीज मानी जाती है। इसी आधार पर फाइटर जेट्स को कवर किया जाता है, जाना जाता है। इनकी जो सबसे महँगी चीज होती है वो है इनकी तत्परता। जैसे एक सेकंड में 300 मीटर की ऊंचाई, एक मिनट के अंदर 18,000 मिनट, यानी रडार से सिग्नल आया और जितनी देर में पहुँचा सेंटर पर उतनी देर में विमान निकल चुका हो, ये जो तत्परता है ये एयरफोर्स की सबसे काबिल चीजों में कंसीडर की जाती है। ठीक है, इसी वजह से फाइटर जेट्स को इतने महँगे दाम पर खरीदा जाता है क्योंकि इनकी तत्परता बहुत तेज होती है। इसका एक साइंटिफिक टर्म है, वो मैं मिस कर रहा हूँ, वो मैं आपको बताऊँगा। ठीक है, चलिए, तो rafale जो है वो तीन तरह की मिसाइलें अपने साथ लेकर के उड़ सकता है। एक और चीज जो यूरेशियन टाइम ने उठाई वो ये है कि india ने अपना ब्रांड न्यू 4.5 जनरेशन का डेसॉल्ट का rafale परचेज किया और परचेज करते ही उसे अपडेट करना शुरू कर दिया। कारण है कि भारत अपने द्वारा जो विकसित तकनीकी है वो दुनिया के साथ नहीं साझा करना चाहता और वो हमारे ही भीतर जो हमने खरीदी हुई चीजें हैं उनमें हम अपने वर्जन ऐड कर देते हैं। वही काम हम इसके अंदर कर रहे हैं। अब सवाल बनता है कि जे ट्वेंटी और एफ सिक्सटीन से कैसा है ये, क्योंकि चीन के पास सबसे लेटेस्ट जे ट्वेंटी है और ये जो पाकिस्तान के पास है उसके पास अमेरिका का दिया हुआ एफ सिक्सटीन है।
एफ सिक्सटीन से तो डसॉल्ट एविएशन हमेशा आगे ही रहा है, rafale हमेशा उससे आगे है, लेकिन जे ट्वेंटी के मामले में ये कितना सही रहेगा इसके बारे में कहा जा रहा है कि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि जो मैंने अभी आपको बताई कि जे ट्वेंटी का तो इससे कंपैरिजन इसलिए मत करिए क्योंकि उसके पास में कोई भी प्रूफ नहीं है कि उसकी काबिलियत सही है या गलत। लेकिन एफ सिक्सटीन अमेरिकी जहाज है और उसकी तुलना में ये ऑलरेडी ट्रायल एंड टेस्टेड है कि ये उसकी तुलना में काफ़ी ज़्यादा क्विक है चकमा देने में, यानी कि अगर कभी एक दूसरे के साथ लॉजर हेड हो तो उस समय ये किसी को बेवकूफ़ बना के निकलने में काफ़ी महारत रखता है। चीन के पास जे सीरीज का जे इलेवन विमान है जो कि उसके पास असल में रूस का जो सुखोई एस यू ट्वेंटी सेवन है उसकी लाइसेंस कॉपी है, यानी कि उसका खुद से बनाया हुआ वर्जन है। ऐसे ही इनके पास जे सिक्सटीन है जो कि सुखोई थर्टी जो india के पास भी है उसकी कॉपी है, यानी कि एक तरह से जो इनके पास जे सीरीज है, जे सिक्सटीन इनके पास भी है, तो हमारे पास सुखोई थर्टी है, तो दोनों के पास एक जैसे ही फाइटर जेट्स हैं। लेकिन जो जे ट्वेंटी जिसको ये अलग बताते हैं, हम उसकी तुलना में हमारे पास में rafale रखते हैं। ठीक है, तो ये तथ्यात्मक जानकारी हुई आपके पास में और ये जानकारी हमने आपसे साझा करी। अब इसको लेकर के हम दो दिन के एक्सरसाइज पर उतर चुके हैं। china की टेंशन के बीच में हम अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख क्षेत्र के अंदर अपने फाइटर जेट्स के थ्रू सारी की सारी चीजें कर रहे हैं। अब एक और जानकारी निकल कर आती है जो ताजा है, और वो ये है कि इसी बीच में जब rafale हमारे पास आ चुका है तो फ्रांस अब india के साथ में और बड़ी डील करने का सोच रहा है। कौन सी बड़ी डील? असल में india के अंदर मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट्स की आवश्यकता है। इंडियन एयरफोर्स में चूंकि बहुत सारे फाइटर जेट्स अब पुराने हो चुके हैं तो उन्हें रिप्लेस करने का प्लान किया जा रहा है। आप सोच सकते हैं कि 22 साल से हमने कुछ खरीदा ही नहीं है। ऐसी स्थिति में भारत को 114 नए लड़ाकू जेट की आवश्यकता है जिन्हें हम अपने साथ ऐड करना चाहते हैं। तो इनमें से 96 भारत में ही बनाए जाएंगे, बाकी 18 हम किसी से खरीदेंगे। तो ऐसी स्थिति में कोई भी कंपनी जो हमें बेचेगी या भारत में नई चीजें ऐड करेगी, उनके लिए आवश्यकता है कि वो भारत की सरकार से तुरंत टाई अप करें। इसी प्रक्रिया को M R F multi role fighter aircraft की जो खरीद है, इसी को buy global and make in India campaign के तहत बनाया जाएगा, जिसमें Boeing, Lockheed Martin, Saab, make Irkut corporation और डसॉल्ट एविएशन भारत के साथ में एज ए एयर मतलब एयरक्राफ्ट निर्माता के रूप में साझा होने के प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, फ्रांस ने अपनी इच्छाएं हाल ही में जाहिर भी की हैं कि वो भारत के साथ जुड़ करके भारत को बेस्ट पार्टनर मानते हुए मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में india को स्थापित करेगा। आने वाले समय में तो खैर सभी लोग india के अंदर मेक इन india में पार्टिसिपेट करेंगे ही, लेकिन भारत ने इतनी तत्परता से अपने फाइटर जेट्स को तैयार किया है और कल ही अग्नि फाइव का सफल परीक्षण किया है, ये भारत की तैयारी को दर्शाता है कि हम पूरी तरह से किसी भी प्रकार की चुनौती से निपटने के लिए एनी टाइम तैयार हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो इसे अपने सभी साथियों के साथ में साझा करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका यूज करके आप अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन पर पा सकते हैं दस प्रतिशत का डिस्काउंट। लेकिन एसएससी कैटेगरी के अंदर फिलहाल ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट ऑफर किया जा रहा है।
पूरे दो साल के सब्सक्रिप्शन पर, जहां आपको दो साल का सब्सक्रिप्शन चार हज़ार छः हज़ार चार सौ उन्यासी रुपये में उपलब्ध है। मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जी के सभी सब्जेक्ट आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में प्राप्त हो जाते हैं। इसी प्रकार यूपीएससी के अंदर कल से एक india के टॉप एडुकेटर्स के द्वारा प्लान किया हुआ बैच शुरू हुआ। दो कैटेगरीज में हुआ, प्लस और आइकॉनिक। आइकॉनिक का मतलब मेंटरशिप के साथ, यानी एक पर्सनल मेंटर आपके लिए नियुक्त कर दिया जाए, उस प्रकार से बैच का नाम लक्ष्य है। आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस का कवरेज है, टॉप एडुकेटर्स आपके लिए क्लासेस ले रहे हैं, प्रीलिम्स और मेंस की प्रॉपर टेस्ट सीरीज आपको इसमें दी जा रही हैं। आप इस बैच को 18 महीने के लिए पचपन हज़ार रुपये में ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके साथ आपको पूरा कोर्स का किताब या फिर live test series, prelims test series सब आपको मिलती हैं, लाइव क्लासेस मिलती हैं, डाउट डिस्कशन क्लासेस मिलती हैं और आप इसको 55,000 में एक्सेस कर सकते हैं। इजी ई एम आई ऑप्शंस पे आपको ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। चार हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये प्रति माह की किश्त, जो कि बिना ब्याज के है, उस पर आपको कोर्स लेने में सुविधा मिलती है। Thank you so much, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।